हेलो गुड मॉर्निंग जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. समय हो चला है झारखंड की खबरों को जानने का, तो चलिए जानते हैं आज की झारखंड की 25 मुख्य बड़ी खबरों को। राज्य में अगले 24 घंटे मानसून रहेगा कमजोर, लेकिन 23 अगस्त से झारखंड के इन जिलों में भारी बारिश का अलर्ट, रहे सावधान। झारखंड में मानसून की आंख मिचौली जारी है और अगले 24 घंटे तक इसके कमजोर रहने के आसार हैं। हालांकि कल 22 अगस्त से इसके फिर से जोर पकड़ने की उम्मीद है। रांची समेत राज्य के कुछ भागों में अगले 24 घंटे में हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश के आसार हैं। वहीं अगले ही दिन यानी कि 23 अगस्त को झारखंड के सभी स्थानों पर अच्छी बारिश होने का मौसम विभाग ने पूर्व अनुमान लगाया है। इस दौरान संताल परगना के इलाकों में कहीं-कहीं भारी बारिश होने का येलो अलर्ट जारी किया गया है। इसके अलावा कुछ स्थानों पर गरज के साथ वज्रपात की भी चेतावनी है। इसके अलावा राज्य में पिछले 24 घंटे में कुछ जगहों पर हल्की बारिश हुई है। सबसे अधिक बारिश पश्चिमी सिंहभूम के मंझारी में 28 मिलीमीटर हुई है। चाईबासा में 13.3 मिलीमीटर, रायडीह में 15.4 मिलीमीटर, रांची के नामकुम में 10.2 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। इधर रांची मौसम विभाग के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि 23 अगस्त से राज्य के हर भाग में बारिश का पूर्व अनुमान है। इस दौरान संताल परगना समेत आसपास के इलाकों में कुछ जगहों पर भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया गया है। इस दौरान मौसम खराब होने पर लोगों को सावधान और सतर्क रहने की सलाह दी गई है। साहिबगंज में उधवा में कटाव का कहर, सात घर गंगा में समाये, लोगों ने लगाई मदद की गुहार। उधवा प्रखंड की पूर्वी प्राणपुर पंचायत में गंगा कटाव का खतरा मंडराने लगा है। एक सप्ताह में सात घर व धार्मिक स्थल गंगा में विलीन हो गया है। कटाव का खतरा देखकर लोग अपने घरों को तोड़कर सुरक्षित स्थान की ओर ले जा रहे हैं। रत जगह करने को विवश हो गए हैं। अगर यही स्थिति रही तो दर्जनों घर कटाव की जद में आ सकते हैं। गंगा किनारे बसे लोगों में भय का माहौल है। लोग आसियाने को अपने ही हाथों उजाड़ कर लायन करने को मजबूर हैं। वहीं श्रीधर पंचायत के साहेब टोला में भी कटाव का खतरा मंडरा गया है। कई एकड़ उपजाऊ जमीन गंगा में समा चुकी है। अंचल प्रशासन की ओर से गंगा कटाव तथा बाढ़ की समस्या को देखते हुए प्रखंड सह अंचल प्रशासन अलर्ट पर है। लोगों को तत्काल सुविधा के लिए विद्यालय व पंचायत भवन में आवासित किया गया है। नाव व चारे के भी इंतजाम करने की तैयारी की जा रही है। पीड़ित परिवार को अंचल प्रशासन को लिखित आवेदन देने की बात कही है। कर्मचारी को स्थल जांच के लिए भी भेजा जाएगा। पाकुड़ पहुंची भाजपा की संकल्प यात्रा। संथाल में आदिवासी आबादी 35 से 24 फीसदी हुई। भाजपा की सरकार बनी तो घुसपैठियों को चुन चुन कर फेंका जाएगा। भाजपा की संकल्प यात्रा के दौरान पाकुड़ विधानसभा के बरहरवा स्टेशन परिसर में प्रदेश अध्यक्ष Babulal marandi ने हेमंत सरकार और कांग्रेस पार्टी पर जमकर हमला बोला। उन्होंने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि साहिबगंज और पाकुड़ में घुसपैठियों को अवैध रूप से बसाया जा रहा है। भाजपा की सरकार बनी तो ऐसे लोगों को चुन चुन कर निकाल फेंका जाएगा। उन्होंने कहा कि डेमोग्राफी चेंज होने से सबसे अधिक असर आदिवासी समाज पर हुआ है। संथाल में आदिवासियों की संख्या 35 फीसदी से घटकर 24 फीसदी हो गई है। Babulal marandi ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत को भ्रष्टाचार मुक्त करने का आह्वान किया है, किंतु झारखंड में भ्रष्टाचारी ही सत्ता में काबिज है। उन्होंने कहा कि यूपीए जितना भी नाम बदल ले कोई काम नहीं आने वाला है। कांग्रेस के सरकारों में चोरी घोटाले की चर्चा होती है, जबकि भाजपा के सरकार में विकास पर चर्चा होती है। झारखंड में सिविल जज के 138 पदों पर भर्ती आज 21 अगस्त से jpsc.gov.in पर करें अप्लाई। झारखंड लोक सेवा आयोग जेपीएससी आज 21 अगस्त 2023 से सिविल जज जूनियर डिवीजन के 138 पदों पर भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू करेगा। जेपीएससी की इस भर्ती परीक्षा में भाग लेने के इच्छुक अभ्यर्थी आयोग की ऑफिशियल Website jpsc.gov.in पर जाकर चेक कर सकेंगे। जेपीएससी सिविल जज भर्ती में आवेदन करने की अंतिम तिथि 21 सितंबर 2023 है। वही आवेदन जमा शुल्क कराने की अंतिम तिथि 27 सितंबर 2023 निर्धारित की गई है। जेपीएससी सिविल जज भर्ती परीक्षा के लिए अभ्यर्थियों की आयु 22 वर्ष से 31 वर्ष तक होनी चाहिए। आरक्षित वर्ग को नियमानुसार छूट मिलेगी। आयु की गणना 31 जनवरी 2023 से की जाएगी। जेपीएससी की इस प्रतियोगिता परीक्षा में आवेदन के लिए अभ्यर्थियों को किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से लॉ में स्नातक होना चाहिए। साथ ही अभ्यर्थियों को अधिवक्ता कानून उन्नीस सौ इकसठ के तहत आवेदन की अंतिम तिथि तक अधिवक्ता के तौर पर पंजीकरण भी होना चाहिए। चक्रधरपुर रेलवे अस्पताल में भर्ती रेलकर्मी लापता, परिजन परेशान, 12 दिनों से अस्पताल में चल रहा था इलाज। चक्रधरपुर रेल मंडल अंतर्गत डोंगापोसी के सिग्नल एवं टेलीकॉम विभाग में कार्यरत रेलकर्मी सचिन गोप उम्र 26 वर्षीय इलाज के लिए रेलवे अस्पताल में भर्ती था। अचानक शनिवार रविवार की मध्यरात्रि को वह रेलवे अस्पताल से लापता हो गया। वह डीपीएस के कलैया गांव निवासी है, जिसे खोजते हुए परिजन परेशान हैं। बताया जाता है कि सचिन गोप को अस्वस्थ होने के कारण उन्हें विगत 9 अगस्त को रेलवे अस्पताल चक्रधरपुर में भर्ती किया गया था। 12 दिन बाद रविवार की रात्रि डेढ़ बजे अस्पताल से लापता हो गया है, जबकि अस्पताल की सीसीटीवी में रात डेढ़ बजे गेट से निकलने का फुटेज भी कैद हुआ है। धनबाद में कोयले के काले कारोबार को लेकर दो पक्षों में मारपीट व फायरिंग, दर्जनों घायल। बागमारा के धर्माबांध ओपी क्षेत्र में स्थित तेतुलिया सात नंबर में रविवार को अवैध कोयला चोरी को लेकर दो पक्षों में जमकर मारपीट हुई। मारपीट के क्रम में एक पक्ष के दर्जनों लोग घायल हुए। इस दौरान कई राउंड फायरिंग भी हुई। आक्रोशित धर्माबांध के ग्रामीणों ने ओपी का घेराव किया। आक्रोशित लोगों का कहना था कि पुलिस ने जो है कोयला चोरों का मन बढ़ाया है। झारखंड बचाओ मोर्चा का तेईस को राजभवन पर धरना। झारखंड बचाओ मोर्चा के केंद्रीय मुख्य संयोजक शाह विधायक लोबिन हेम्ब्रम के नेतृत्व में अपनी आठ सूत्री मांग के समर्थन में 23 अगस्त को राजभवन के समक्ष एक धरना का आयोजन किया गया है। इसमें विभिन्न आदिवासी मूलवासी संगठन के नेता कार्यकर्ता बड़ी संख्या में भाग लेंगे। झारखंड बचाओ मोर्चा के केंद्रीय संयोजक विजय शंकर नायक ने यह जानकारी देते हुए यह बताया है कि धरना के बाद एक प्रतिनिधिमंडल राज्यपाल से भेंट कर उन्हें आठ सूत्री मांग के समर्थन में एक ज्ञापन भी सौंपेगा।
झारखंड में एवियन फ्लू को लेकर स्वास्थ्य विभाग अलर्ट, स्वास्थ्य पदाधिकारियों को दिशा निर्देश। बर्ड फ्लू को लेकर स्वास्थ्य विभाग अलर्ट पर आ गया है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा जरूरी निर्देश दिए गए हैं। स्वास्थ्य की विभिन्न इकाइयों से कहा गया है कि वह सतर्कता बढ़ाएं, लोगों को जागरूक करें, साथ ही विभाग के निर्देश का शत प्रतिशत अनुपालन करना सुनिश्चित करें। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अभियान निदेशक लोहरदगा आए हुए थे। इस दौरान उन्होंने इस महत्वपूर्ण बिंदुओं को लेकर जरूरी बातें कही है। उनके साथ टीम के कई और सदस्य भी मौजूद थे। संक्रमण रोगों के खतरे से बचाव को लेकर स्वास्थ्य विभाग सचेत हो गया है। तत्काल किसी भी संक्रमण को रोकने को लेकर कदम उठाए जा रहे हैं। झारखंड में एवियन फ्लू, बर्ड फ्लू ने दस्तक दे दी है। यह पहला मामला है जिसमें नौ माह के एक बच्चे की एवियन फ्लू की रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई है। यह बच्चा पलामू के रामगढ़ थाना क्षेत्र का रहने वाला है। इसको देखते हुए राज्य के सभी सिविल सर्जन को विशेष एहतियात बरतने का निर्देश दिया गया है। पीवीटीजी युवाओं को जेएसएससी, एसएससी की कोचिंग में मदद करेंगे गेस्ट फैकल्टी। 23 अगस्त को होगा walk in interview. Doctor Ramdayal Munda जनजातीय कल्याण शोध संस्थान रांची में झारखंड के अति कमजोर जनजातीय समुदाय पीवीटीजी के युवाओं को झारखंड कर्मचारी चयन आयोग, कर्मचारी चयन आयोग जैसी परीक्षाओं के लिए कोचिंग दी जाएगी। अगस्त महीने में ही इसे शुरू किया जाना है। कोचिंग में मदद के लिए शोध संस्थान की ओर से गेस्ट फैकल्टी की मदद ली जानी है। हिंदी, अंग्रेजी, जनजातीय और जो है स्थानीय भाषाओं के अलावा जो है जनरल नॉलेज, गणित, general science, computer, general studies के लिए भी योग फैकल्टी रखे जाने हैं। NET, JRF, PhD, BTech, BSc background वाले कैंडिडेट को इसमें मौका मिलेगा। साथ ही कोचिंग संस्थान में टीचिंग का अनुभव रखने वाले को प्राथमिकता मिलेगी। चयनितों को प्रति घंटा एक हज़ार रुपये का भुगतान होगा। प्रतिदिन अधिकतम तीन घंटे की सेवा उनसे ली जाएगी। गेस्ट फैकल्टी के चयन के लिए जो है टीआरआई मोरहाबादी की ओर से 23 अगस्त को वॉक इन इंटरव्यू का आयोजन किया जाएगा। इसमें शामिल होने को 21 अगस्त की शाम छह बजे तक अपना बायोडाटा जमा करना होगा। इंटरव्यू के लिए अभ्यर्थियों को ईमेल या फोन से सूचना दी जाएगी। जमीन कारोबारी हत्याकांड के आरोपी के घर कुर्की, जमीन कारोबारी कमल भूषण की गोली मारकर की थी हत्या, पुलिस के सामने किया सरेंडर। चर्चित जमीन कारोबारी कमल भूषण की हत्या के मुख्य आरोपी छोटू कुजूर के घर की जो है रविवार को कुर्की करने वाली थी। पुलिस उसके पंडरा ओपी अंतर्गत हेंसला जतरा मैदान के पास उसके घर गई थी, लेकिन पुलिस ने कुर्की नहीं की। कुर्की करने से पहले छोटू कुजूर ने रांची पुलिस के समक्ष सरेंडर कर दिया। इधर कुर्की जब्ती की कार्रवाई रोक दी गई। रांची पुलिस की टीम छोटू कुजूर से पूछताछ कर रही है। कुर्की के लिए कोतवाली डीएसपी प्रकाश सोय के नेतृत्व में टीम बनाई गई थी। राजधानी के बड़े रियल एस्टेट व जमीन कारोबारी कमल भूषण की हत्या तीस मई दो हज़ार बाईस को हुई थी। खलारी में सीसीएल कर्मी का शव बरामद। मोहन नगर आवासीय कॉलोनी के क्वार्टर में चार दिनों से पड़ा था शव। बदबू आने के बाद पुलिस ने की पड़ताल। खलारी थाना क्षेत्र के मोहन नगर आवासीय कॉलोनी स्थित क्वार्टर जो है एम क्यू तीन से एक व्यक्ति का सड़ा गला शव बरामद हुआ है। इसकी पहचान सीसीएल कर्मी संतोष साहू के रूप में हुई है। वह सीसीएल एन के क्षेत्र डकरा में डोजर ऑपरेटर में कार्यरत था। बताया जा रहा है कि बीते चार दिनों से क्वार्टर बंद था। वहां से सड़ने की बदबू आने पर पुलिस को इसकी जानकारी दी गई। मौके पर खलारी पुलिस पहुंची और इसकी जांच पड़ताल में जुट गई। मौके पर पहुंची पुलिस की मौजूदगी में आवास के खिड़की को तोड़ा गया, जहां संतोष साहू एक कुर्सी में मृत बैठा पाया गया। वह सीसीएल एनके एरिया के डकरा परियोजना में डोजर ऑपरेटर के पद पर कार्यरत था। वह आवास में अकेला रहता था। वह मूल रूप से ओडिशा के गंजाम जिले के निमिया गांव का रहने वाला है। झारखंड राज्य अनुबंध कर्मचारी महासंघ अपनी मांगों को लेकर विधानसभा स्तरीय सम्मेलन करेगा प्रारंभ। झारखंड राज्य अनुबंध कर्मचारी महासंघ झारखंड केंद्रीय समिति की महत्वपूर्ण बैठक विक्रांत ज्योति की अध्यक्षता में संपन्न हुई, जिसका मंच संचालन झारखंड राज्य सहायक अध्यापक संघ के प्रदेश अध्यक्ष मोहम्मद सिद्दीकी शेख और किशोर यादव ने संयुक्त रूप से किया। रविवार की बैठक में निर्णय लिया गया है कि झारखंड राज्य अनुबंध कर्मचारी महासंघ के बैनर तले विधानसभा स्तरीय सम्मेलन प्रारंभ किया जाएगा। सम्मेलन के माध्यम से वोट की गोलबंदी की जाएगी और काम करने वाले को भविष्य में एक तरफा एक मुफ्त वोट दिया जाएगा। विक्रांत ज्योति ने बताया है कि हर एक विधानसभा में लगभग सात हजार अनुबंध कर्मचारी कार्यरत हैं और वे सभी स्थानीय हैं। उनके परिवार के पांच वोटरों के माध्यम से हर विधानसभा में लगभग पैंतीस हजार वोट के माध्यम से चुनाव को प्रभावित करने का दावा रखते हैं। बैठक में समान काम समान वेतन, भविष्य निधि, पेंशन स्थायीकरण की मांग, मनरेगा कर्मियों के जो समस्याओं के समाधान पर भी चर्चा की गई। सड़क किनारे हड़िया बेचने वाली महिलाओं को भाजपा सरकार करेगी अपग्रेड, शराब दुकानों में करेगी शिफ्ट। Babulal marandi गुजरात मॉडल की बात करने वाली भाजपा झारखंड में शराब को बढ़ावा देने की बात कर रही है। कह रही है कि सड़क किनारे हड़िया बेचने वाली आदिवासी महिलाओं को शराब की दुकानें देगी, जबकि गुजरात में शराब की बिक्री पर पाबंदी लगी हुई है। मगर गुजरात से झारखंड आते आते शराब पर पाबंदी की बात से फिसल कर भाजपा शराब की बिक्री की बात पर आ गई। दरअसल भाजपा प्रदेश अध्यक्ष Babulal marandi ने अपने संकल्प यात्रा के चौथे दिन महेशपुर विधानसभा क्षेत्र में कहा है कि भाजपा सरकार शराब की दुकान हड़िया बेचने वाली महिलाओं को देगी। आगे उन्होंने अलग झारखंड को लेकर सत्ता पक्ष पर निशाना साधते हुए कहा है कि झारखंड राज्य जो है श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी के दिन है। अटल जी ने प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, सर्व शिक्षा अभियान के माध्यम से गांव गरीब को विकास की मुख्यधारा में जोड़ा है। संथाली भाषा को आठवीं अनुसूची में जोड़ना अटल सरकार की देन है। उन्होंने कहा कि आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में पहली बार देश में आठ आदिवासी कैबिनेट मंत्री बनाए गए हैं। मोदी जी ने पहली बार संथाली आदिवासी महिला द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपति बनाकर आदिवासियों को बड़ा सम्मान दिया है। रांची में बीस सूत्री कार्यक्रम कार्यान्वयन समिति के गठन की मांग, राजेश ठाकुर व मंत्री आलमगीर आलम को सौंपा ज्ञापन। रांची जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष डॉक्टर राकेश किरण महतो ने कांग्रेस भवन में रविवार को झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष राजेश ठाकुर एवं विधायक दल के नेता सह ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने मुलाकात की। इस क्रम में उन्होंने रांची जिले में जिला एवं प्रखंड स्तर पर 20 सूत्री कार्यक्रम कार्यान्वयन समिति का यथाशीघ्र गठन करवाने की मांग की। इस पर राजेश ठाकुर व आलमगीर आलम ने आश्वासन दिया है कि इस दिशा में यथाशीघ्र पहल कर वे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात करेंगे और इस पर विमर्श करेंगे। गिरिडीह एसपी ने सिविल सोसाइटी के साथ की बैठक, जिले की विधि व्यवस्था सुधारने पर जोर। गिरिडीह जिले की खराब विधि व्यवस्था और ट्रैफिक जाम के हालत को सुधारने की दिशा में एसपी दीपक कुमार शर्मा जल्द ही अभियान शुरू करेंगे। एसपी दीपक कुमार शर्मा ने रविवार को पत्रकारों से बातचीत के क्रम में कहा है कि वो पिछले कई दिनों से शहर का भ्रमण कर रहे हैं। कई गड़बड़ी है जिसे दूर करना जरूरी है और बगैर लोगों के सहयोग से यह संभव नहीं है। लिहाजा एसपी ने रविवार को प्रेस वार्ता कर कहा है कि जल्द ही नगर भवन में चैम्बर ऑफ कॉमर्स, बस मालिक एसोसिएशन, ऑटो चालक एसोसिएशन, ई रिक्शा और फुटपाथ दुकानदार, पेट्रोल पंप एसोसिएशन समेत अन्य संगठन के साथ बैठक किया जाएगा और कई मुद्दों पर चर्चा किया जाएगा, क्योंकि अगर शहर में जन समस्या है तो कई कारण हैं और अपराध भी बढ़ रहा है तो इसके पीछे कई कारण हैं। अवैध आर्थिक गतिविधि भी चरम पर है जिसके कारण लगातार अपराध बढ़ता जा रहा है। एसपी ने कहा है कि नगर भवन के बैठक में हर मुख्य मुद्दों पर चर्चा होगा। कमल भूषण हत्याकांड के आरोपी राहुल कुजूर को कोर्ट हाजत में मोबाइल, सिम व अन्य सामान पहुंचाने वाला गिरफ्तार। जमीन कारोबारी कमल भूषण हत्याकांड के आरोपी राहुल कुजूर को कोर्ट हाजत में मोबाइल, सिम सहित अन्य सामान पहुंचाने के आरोप में एक आरोपी को कोतवाली थाना पुलिस ने गिरफ्तार किया है। प्रिंस सिंह उर्फ डोडू सुखदेव नगर थाना क्षेत्र स्थित मुरला पहाड़ हेहल का रहने वाला है। जेल में बंद कैदी राहुल कुजूर को कैदी वाहन से सदर कोर्ट पेशी के लिए लाया गया था। कोर्ट हाजत में अवैध रूप से मोबाइल, सिम कार्ड एवं अन्य सामान को देने के क्रम में आरोपी को पुलिस जब पकड़ा तो मौके पर मौजूद पुलिसकर्मी के ऊपर हमला किया। मामले को लेकर कोतवाली थाना में सरकारी कार्य में बाधा डालने के आरोप में जो है प्राथमिकी दर्ज किया गया है। आरोपी प्रिंस सिंह उर्फ डोडू पूर्व में भी आर्म्स एक्ट एवं लूट कांड में जेल जा चुका है। हाल ही में जमानत पर निकला था। आदिवासी कुर्मी समाज 20 सितंबर से करेगा रेल टेका व डहर छेका आंदोलन। वीर शहीद निर्मल महतो कुर्मी भवन राखा चक्रधरपुर में शहीद निर्मल महतो शहादत दिवस पर आयोजित श्रद्धांजलि सभा एवं आगामी 20 सितंबर को आयोजित रेल टेका डहर छेका कुर्मी समाज की बैठक प्रधान जगदीश महतो की अध्यक्षता में हुई। बैठक में सर्वप्रथम रक्तदान शिविर पर रक्तदान किए गए सभी रक्तवीरों को धन्यवाद दिया गया। साथ ही आदिवासी कुर्मी समाज के पूर्व घोषित कार्यक्रम आगामी 20 सितंबर 2023 के जो है रेल टेका डहर छेका कार्यक्रम को सफल बनाने पर सभी कुर्मी जो है संगठनों ने समर्थन दिया और कार्यक्रम को जो सफल बनाने हेतु सभी गांव में जाकर लोगों को जागरूक करेंगे, जिससे आंदोलन और वृहद रूप से सफल होगा। यह समाज की निर्णायक लड़ाई है।
बोकारो गोमिया के इरफान भाटी को गूगल ने एक करोड़ बीस लाख का दिया पैकेज। निरंतर उच्च शिक्षा के प्रति सजग गोमिया के लाल इरफान भाटी को गूगल लंदन में एक करोड़ बीस लाख रुपए का पैकेज दिया। भाटी आगामी 29 अगस्त को गूगल लंदन में अपनी सेवा देंगे। भाटी आईईएल गोमिया मस्जिद कॉलोनी के निवासी हैं। इनके पिता हाजी अब्दुल कादिर भाटी एक व्यवसायी हैं। बता दें कि इरफान गूगल इंडिया में मोबाइल एप्लीकेशन का कार्य करते थे। अब वो लंदन में गूगल सर्च पर कार्य करेंगे। इरफान वर्ष 2019 में जो है हल्दिया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से बीटेक किए। इस दौरान वो बायू फ्लिपकार्ट में नौकरी किए। उनकी प्रारंभिक शिक्षा पीट्स मॉडर्न स्कूल गोमिया से हुई। वर्ष 2014 में बारहवीं पास किए। श्री भाटी ने इसका श्रेय माता रुखसाना और पिता हाजी अब्दुल कादिर भाटी के अलावा परिवार के अन्य सदस्यों को दिया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि उच्च शिक्षा प्राप्त करने पर अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए अपने को जो तैयारी करते रहना चाहिए, निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। 11 से 15 नवंबर को हॉकी रांची आयोजित करेगा बिरसा मुंडा मेमोरियल राज्य स्तरीय महिला और पुरुष हॉकी प्रतियोगिता। रविवार को मरांग गोम के Jaipal Singh Munda astroturf hockey stadium Morhabadi Ranchi में हॉकी रांची के कार्यकारिणी समिति की बैठक अध्यक्षता माइकल लाल के अध्यक्षता में हुई। इसमें हॉकी रांची के सभी जो है पदाधिकारियों ने भाग लिया। बैठक में विजय शंकर सिंह महासचिव हॉकी झारखंड पर्यवेक्षक के रूप में उपस्थित थे। इस दौरान बैठक में निर्णय लिया गया है कि झारखंड स्थापना दिवस के अवसर पर 11 से 15 नवंबर तक हॉकी झारखंड के द्वारा बिरसा मुंडा मेमोरियल राज्य स्तरीय महिला एवं पुरुष हॉकी प्रतियोगिता 2023 का आयोजन किया जाएगा। जो है महिला एशियन चैंपियनशिप के समापन के उपरांत मैदान की उपलब्धता को देखते हुए हॉकी रांची लीग का आयोजन करने की तिथि का निर्णय आगे लिया जाएगा। पाकुड़ में अस्सी हजार प्रतिबंधित लॉटरी टिकट के साथ एक गिरफ्तार, चरस का कारोबार करने वाला भी पकड़ाया। पाकुड़ जिले के माल पहाड़ी ओपी थाना की पुलिस ने झारखंड में प्रतिबंधित लॉटरी टिकट का धंधा करने वालों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की है। थाना क्षेत्र के चिंगाडंगा निवासी मिठू शेख के घर से लगभग अस्सी हजार पीस लॉटरी टिकट बरामद किया गया है। पुलिस मुखबिरी के नाम पर नक्सलियों ने की हत्या, उपमुखिया के बड़े भाई को मारा, पर्चे में लिखा, समझाने के बाद सुधरने का दिया था मौका। झारखंड में पश्चिमी सिंहभूम में माओवादियों ने पुलिस मुखबिरी का आरोप लगाते हुए एक व्यक्ति की निर्मम तरीके से हत्या कर दी। हत्या के बाद पर्चा भी चस्पा दिया। माओवादियों की ओर से इस घटना को अंजाम दिए जाने के बाद इलाके में दहशत का माहौल हो गया है। इस घटना के संबंध में लोग बात करने से बच रहे हैं। ग्रामीणों में डर का माहौल पैदा हो गया है। घटना के बाद पुलिस तहकीकात में जुट गई है। जो है गोइलकेरा मुख्य सड़क कदमडीहा पंचायत की गितिलपी चौक के पास माओवादियों ने जो है तैंतालीस वर्षीय रांदो सुरन की हत्या कर दी। ऑपरेशन डबल बुल से हथियार जब्ती का मामला, एनआईए ने 16 लोगों के खिलाफ दायर किया चार्जशीट। राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए ने पिछले साल लोहरदगा लातेहार सीमा पर स्थित बुलबुल जंगल में ऑपरेशन डबल बुल के दौरान पिछले साल 28 हथियार जब्ती के मामले में एक महिला सहित 16 आरोपियों के खिलाफ पूरक आरोप पत्र दायर किया है। इन लोगों पर भारतीय दंड संहिता, सशस्त्र अधिनियम, विस्फोटक पदार्थ अधिनियम, आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम और गैरकानूनी गतिविधियां अधिनियम की जो है विभिन्न धाराओं के तहत पूरक आरोप पत्र शनिवार को एक विशेष अदालत में दायर किया गया। बताया जा रहा है कि एक करोड़ के इनामी पोलित ब्यूरो सदस्य प्रशांत बोस उर्फ बूढ़ा की गिरफ्तारी का बदला लेने के लिए नक्सलियों ने बूढ़ा पहाड़ पर पूरी तैयारी की थी और हथियार व गोला बारूद जुटाया था। इसका नेतृत्व माओवादियों का पंद्रह लाख का इनामी रीजनल कमांडर रविंद्र गंझू कर रहा था। संकल्प यात्रा Babulal marandi का राज्य सरकार पर हमला, कहा रोजगार के लिए संथाल परगना के आदिवासी हिमाचल प्रदेश जाने को मजबूर। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री Babulal marandi ने अपने संकल्प यात्रा के चौथे दिन राज्य सरकार को निशाने पर लिया। रविवार को महेशपुर विधानसभा क्षेत्र के यज्ञ मैदान पाकुड़िया में पहली जनसभा में फिर राज्य संपोषित भ्रष्टाचार, खान, खनिज, बालूघाट की लूट का मामला उठाया। आमड़ापाड़ा में भी जो है प्रकृति विहार परिसर में आयोजित जनसभा में सोरेन परिवार द्वारा आदिवासियों की जमीनों की लूट एवं संथाल के लोगों के पलायन को मुद्दा बनाया। उन्होंने राज्य सरकार पर हमला कहते हुए कहा है कि झारखंड में आदिवासियों के नाम पर राजनीति करने वाले झामुमो के मुखिया नाम बदलकर आदिवासियों की ही जमीन लूट रहे हैं। हेमंत सरकार में आदिवासी बहन बेटियों की इज्जत सुरक्षित नहीं है, उनकी हत्या हो रही है। राज्य के खान खनिज बाहर के लोग आकर लूट रहे हैं। झारखंड के लोग आदिवासी गरीब रोजगार के लिए हिमाचल प्रदेश जा रहे हैं। भोला पांडे गिरोह के सक्रिय सदस्य नरुद्दीन उर्फ चरखा एटीएस और रामगढ़ पुलिस की संयुक्त कार्रवाई में गिरफ्तार, पिस्टल गोली बरामद। एटीएस और रामगढ़ पुलिस की संयुक्त कार्रवाई में शिवपाल ने गिरोह का सक्रिय सदस्य गिरफ्तार हुआ है। रामगढ़ जिले के पतरातू जो है तगन क्षेत्र के पतरातू बस्ती निवासी नरुद्दीन उर्फ नूरुद्दीन हसन उर्फ चरखा, उम्र छियालीस वर्षीय, पिता स्वर्गीय मकबूल हसन, कोयला कारोबारी, अन्य व्यापारियों से जान मारने की धमकी देकर रंगदारी की मांग करता था। आरोपी के पास से एक पिस्टल, एक मैगजीन, उनसठ एवं जिंदा कारतूस सहित अन्य सामान बरामद किया गया है। रांची के अपराधियों ने खूंटी में हथियार के बल पर दिया लूट की घटना को अंजाम, पिस्टल गोली के साथ पांच गिरफ्तार। खूंटी पुलिस ने बीते 11 अगस्त को जाजियागढ़ थाना क्षेत्र स्थित लापा मोड़ के पास लूटपाट की घटना को अंजाम देने वाले पांच अपराधी को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आरोपी दो बाइक पर सवार रांची से खूंटी पहुंचकर हथियार के बल पर घटना को अंजाम दिया था। पुलिस आरोपी के निशानदेही और लूटा गया सामान रांची के चान्हो और बेड़ो थाना क्षेत्र से बरामद किया है। गिरफ्तार आरोपी में शेख रिजवान उर्फ राजू 24 वर्षीय, शेख तन्नीर उम्र 27 वर्षीय, शेख जाविर उम्र 25 वर्षीय और मोहम्मद हजामिर उम्र 24 वर्षीय और शेख सलीम उम्र 19 वर्षीय का नाम शामिल है। सभी आरोपी रांची के बेड़ो थाना क्षेत्र स्थित चचकोपी का रहने वाला है। आरोपी के निशानदेही पर एक देसी पिस्टल, एक कार्बाइन नुमा देसी पिस्टल, तीन गोली, चार मोबाइल, दो बाइक, लूटा गया बोलेरो पिकअप, दो बंडल जो है पीवीसी पाइप और जो है बाईस हजार रुपये बरामद किया गया है।